दोस्तों बात करें तक जनरल परसेप्शन बना हुआ है कि जब भी वीवो का फोन लाँच होता है वो हमेशा मुसे ओवर प्रेस्ट कहते हैं महंगा कहते हैं लेकिन अभी लग रहा है कि इस परसेप्शन को वीवो ने तोड़ दिया और एक ऐसा फोन निकाला है जो कि प्राइ टाउजन रुपीज का आपको देखने को मिलता है लेकिन उस पर्टिकुलर प्राइस पार में स्नैप ड्रेगन 870 वाली चिप देखने को मिलती है और भी काफी सारी चीज़े देखने को लते हैं और लग रहा है कि इस बार एक काफी अच्छा फोन आपको देखने को बल रह ले और लगब एक दिन से विस वीवो के एक 60 को यहां पर यूज कर रहा हूं तो अपना जो पसल ओपीनिन होता है ना वो भी यहां पर शेयर होने वाले है तो वीडियो के आप लोग को पसंदा है तो लाइक करने चैनल को सब्सक्राइब कर रहे हैं तो सबसे पहले वीवो क यहां पर जो मैंने हाथ में लिया ना तो यहां पर जो मेरा जो फर्स्ट इंप्रेशन था ना वो काफी ज्यादा सॉलेड था यहां ने कि डेफिनिटली है पीछे का जो डिजाइन जो बैक ये लोग बनाते हैं वो काफी ज्यादा अच्छा लगता है और देखने में आपक यहां पर को कर रहे हैं तो यहां पर कोई बीस तेखने को नहीं मिलता है यहां पर आपको hard plastic खत्यस देखने को मिल रहा है लेकिन box के अंदर इक और ऐसी चीज़ है जो मैंने expect नहीं करी थे कि आज किस समय में mobile phone के boxes में देखने को मिलेगी यहां पर मैं बात charger की नहीं कर रहो यहां मैं बात कर रहो earphones की यहां पर आपको 3.5 mm audio jack वाले जो earphones होते हैं वो box में देखने को मिलते हैं वह बात अलग है कि यहां पर आपको कोई भी headphone jack देखने को नहीं मिलता लेकिन हाँ type seat वाला जो dongle होते है और वो box के अंदर देखने को मिल रहे हैं जेनरल ही हम earphones है ना box के अंदर हमें देखने को मिलते नहीं आजकल mobile phones के अंदर और charger तो है इसके अंदर तो खेर यह सारी बात है अलग हो जाती है और हाथ में पगड़नें भी इससे लगता है तो यहां पर सही काम किया इसके साथ ही बात की जाए तो एक जो काफी चीज़ जो यहां पर highlight की जारी इसका camera यहां पर काल जीस की ब्रण्डिंग देखने को मिल रही है और यहां पर इसको हाईलेट किया रहा है ऐसा इसा एक मेरा देखने को मिल रहा है यहां पे आपको 5-axis का ओई-एस स्टेबलाइजेशन भी देखने को मिलता है और साधी साथ जो अपर चारे कैमरे में वो है f1.8 लेकिन इसके साथ दो और कैमरा और देखने का बल रहे है की ब्रेंगनिंग यहां पिए लोग लेंसे को डेवलप करते हैं और चारे जाए जो के काफी सारे हाएंड कैमरा के उसके इंदर यूश की जाती है यहां पर बात कि जो पर ट्रिकूलर दिवेवो एक-सिक्स टी में यहां को जो आपको जो देखने को लगार लेकिन इसका सबस बड़ा भाई आता है एक 60 pro plus वहां पे special lenses को यूज किया गया जहां पर आपको special टी स्टार कोटिंग देखने कोलती है लेकिन एक important बात यहां पर बता देना चाहूंगा कि उन phones के अंदर आपको gimbal stabilization camera देखने कोलता है यहां पर gimbal तो नहीं है लेकिन यहां यहां पर OIS को इंप्लीमेंट किया गया अब डिफरेंस यह है कि यहां पर OIS को इंप्लीमेंटेशन वह अच्छे से किया गया और डेफिनिटली बात की जाए दूसरी इसके अंदर जो OIS होता है उससे बैटर काम करता है यहां पर बात की जाए तो यहां पर अगर आप वीडियो रिकॉर्ड करेंगे चलते चलते तो 40,000 रुपीज के साब से एक फोन के अंदर आपको काफी सही कैमरे देखने को मिल जाता है आप उसके अंदर तो हम कोई कम्पेंड करी नहीं सकते है कैमरे के अंदर डेफिनिटली काफी अच्छा काम क्या है हलाकि जो उसके बड़े भाईया है एक सेंसर भी यूज हो रह लाती है इसके साथ ही 32 में पेस्षिल का सामनी की तरफ एक सेलफी का कैमरा देखने को मलता है लेकिन इसके साथ अकर हम कैमरा से आकर भढ़के बात करें परफर्मेंस वाले साइड में परफर्मेंस कैसी होगी जैसकि मैंने बता है इसमें आपको स्नैपड्रेगन 870 यह 888 का चोटा भाई है लेकिन 865 के ऊपर हम इसे प्लेस कर सकते हैं और 870 के ऐसी चिप है जो कि stable है अच्छी गेमिंग का भी experience करवा सकती है और high fps high frame rate और जो flagship level की gaming करवाना चाहते हो वो करवा सकते हो और एक और सबसे अच्छी चीजी है कि snapdragon 870 आपको flagship level का experience देती है तो जैसा आपको किसी महेंगे फोन या premium phone में snapdragon 888 वाले phone मुझे experience मिलेगा वो यहां पर प्रवाइट करनी कोशिकी गई तो हाँ snapdragon 870 काफी अच्छी तरीके से काम करता है हाला कि थोड़ी और टेस्टिंग वगरा करेंगे लेकिन में को लगता है कि flagship पर बिल्कुली स्मूद चलने वाले games वागरा भी स्मूद चलेंगे लेकिन इसके साथ बात कर राम और storage की वेल यहां पर जो राम यूज की गई वो की गई यह LPDDR4X 8GB RAM 12GB RAM के option है virtual RAM के नाम से भी चीज़ देखने को थी मैंने अपने वीडियो के अंदर explain कि virtual RAM किस तरीके से काम करती क्या रहता है यहां पर 3GB के extra virtual RAM है उसको on-off करने का भी होता है option यहां पर लेकिन बाब बता देना चाहूंगा फोन की जो performance होती जो multi-tasking capabilities होती है उस पर ऐसे कोई बढ़ी भारी चेंज आप लोग notice नहीं कर पाएंगे सारी चीज़े नॉर्मल और smoothly चलती रहेंगी वहां पर कोई दिक्कत नहीं आने वाली और storage की बात करें 128GB 256GB model दौनों ही अंदर आपको UFS 3.1 storage देखने को जोता है यह सही बात होती है इसके साथ ही बात करें जैसा कि मैंने आपको बदाए एक 5G chipset है तो 5G भी आपको इसके अंदर देखने को बल रहा है लेकिन बात करें 5G bands की यहां पर आपको सिर्फ दो 5G bands को support देखने को लता है N77 N78 bands है अब इसे जादा 5G के हिसाफ से future proof तो नहीं कह सकते लेकिन आप performance side में काफी इच्छे तरीके से निकल जाता है लेकिन जो 5G रहता है यहां पर सिर्फ आपको सिर्फ दो ही bands देखने को बलते है और इसे के साथ ही connectivity साइट में और बात करें dual sim देखने को बलते है dual 4G, dual Wi-Fi, MIMO वाली technology सारी चीज़े यहां पर है लेकिन इसके सा देवक touch response help कर सकता है आप लोगी और एक और important चीज़ यह कि डिस्पले के अंदर quality काफी अच्छी, HDR 10 Plus certified है और colors वगरा काफी अच्छे तरीके से देखने को मलते है और processor भी powerful है तो 120Hz को आसान तरीके से handle कर लेता है, even कोई game अगर 120fps में support करता होगा तो processor भी is capable है कि 120fps में तो हाँ gaming के साब से display काफी अच्छा है और all content consumption के साब से भी display के अंदर black level सारे चीज़ा कमाल देखने को मलती है brightness भी काफी सही लगी इसके साथ एक important बात ही है कि जो speakers की बात कर तो initially मैंने speaker test कर रहे तो हाँ obviously यहाँ पे single speaker bottom में stereo speakers देखने को नहीं मिल रहे है तो एक बात हो जाती है इसके साथ हाई-res audio का support है लेकर कोई भी headphone jack नहीं है हाई-res audio के लिए टैप सी डॉंगल यूज करके आपको headphone वगरा यूज करने पड़ेंगे या फिर जो wireless headphones होते है उन्हें आपको यूज करना पड़ेगा और इसी के साथ ही बात करें fun touch OS की यहां पे हमने पास नही होते हैं iOS के हमें copy देखने को मिलते हैं लेकिन यहां पर iOS से जादे हैं यहां पर Android का feel आ रहा है यहां पर आपको stock Android होता है वैसा experience देखने को मिल रहा है हालक ही बात की जाए यहां पे fun touch OS के अंदर काफी सारी features को implement किया गया है जैसो overall theming वगरा के options हो गए या फिक customization के options हो ग इस टॉक नहीं कह सकते हैं लेकिन customization के options है और चोटी सी दिक्कत ही है यहां पर कि यहां पर आपको bloatwares देखने को होते हैं काफी सारी apps यहां पर preloaded है और कुछ apps hot apps hot games यह सारी चीज़े कुछ apps आपको देखने को मिलते हैं ब्राउजर वगरा देखने को मिलता है जो कई बा apps को अगर आप डिसेबल कर लो तो आप एक clean experience ले सकते हो लेकिन हालना की bloatwares definitely आपको देखने का हो रहा है especially hot apps hot games अगर हमें छोटी-छोटी hot apps और इस छोटी-छोटी चीज़ों का remove कर दे थोड़ा सबसे और clean कर देना बहुत ही सही बात होगी यहांने की देखा तो काफी बड़ा एक improvement हुआ है यहां पर लेकिन फिर भी थोड़ा सब सब्सक्राइब और इसी के साथ ही बात करें बैटरी की तो यहां पर 4300 mAh की बैटरी देखने को मलती है जो कि मैं को थोड़ी से कम लगती है और यहां पर जो चार्जिंग है 33 वाट की 33 वाट की चार्जिंग हम इसे definitely fast charging कह सकते है लेकिन हम इसे flagship level की charging नहीं कह सकते फ्लेक्शिप लाविल की charging इसके बड़े भाहिया 60 pro plus में आती जहां पर आपको 55 वाट का चार्जर देखने को मलता है यहां पर 33 वाट का चार्जर देखने को मलता है तो charging के साब से इसे हम fast कह सकते है और बैटरी लाइफ देखा है तो इसे थोड़ा और टेस्स करने की जरूरत है लेकिन हां 4300 बैटरी थोड़ी से कम लगी 4500 होती तो काफी सही रहता हाला कि लग रहा है कि फोन को थोड़ा slim और light width बनाने के लिए शाह देखिया होगा फिरहाल के समय में ए 38,000 और bank offer वगरा मिला कि आपको काफी अची डील मिल सकते है और उस डील में इस फोन के नस्दीक कोई दूसरा फोन नहीं आ सकते है इसमें Snapdragon 870 या फिर इस लेवल का camera हो अभी के समय में देखा तो कोई दूसरा फोन अभी इसके टक्कर में या रख particular उस price point पे लेकिन अगर 35,000 से कम में अगर यह phone अगर आपको offline दुकान में मिल जाता है मतलब कुछ महीने बाद अगर आप यह वीडियो देख रो आपको extra discount वगर देखने को मिल रहा है 35,000 के अंदर एक काफी अची डील साबित हो सकता है उस particular price point पे यहां पे तो आपको काफी जादा मजा आई आपको पूछ सकते हैं तो प्लीज कमेंट सक्षिन नहीं चुकला को पूछन है पूछ सकते हैं थैंक्यों को वीडियो देखने के लिए मैं आप सब दो नेक्स वीडियो के अब दर गुडबाई